You wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you heard you just wanna lose your mind. I
Hello everyone, और कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आई हूँ Sector 17 Chandigarh, जहाँ पर तीन दिन के लिए बहुत ही बड़ा सा ट्रेड फेयर लगा हुआ है। बहुत ही ख़ास, बहुत ही शानदार और बहुत ही सुंदर ये ट्रेड फेयर लगा हुआ है। यहाँ पर आपको हर स्टेट से, मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से बहुत कुछ देखने का मिलेगा। यूनिक से आइटम्स आए हुए हैं। जो चीज़ें हम मार्केट में ढूंढ ढूंढ के थक जाते हैं वो सब आर्टिकल्स यहाँ पे मिलेंगे। होम डेकोर के आइटम हो गए, कपड़ा हो गया, हैंडलूम, सब कुछ आया हुआ है। बहुत ही सुंदर सुंदर और फेमस डिशेस वगैरह आई हुई है, जैसे राजस्थान का फेमस अचार पापड़ वगैरह, गुजरात के खाखरा वगैरह, सारी चीज़ें आपको एक ही छत के नीचे देखने को मिलेंगी।
दिखाती
हूँ क्या कुछ खास है, बहुत ही अच्छा लगा हुआ है, काफ़ी बड़ा भी है और सिर्फ तीन दिन के लिए रहने वाला है। तीन से छः नवंबर तक आप यहाँ पर ज़रूर विजिट कीजिए, बहुत कुछ नया देखने को मिलेगा। जूट के आइटम्स हो गए, ज्वेलरी वगैरह जूट की हो गई, कोलकाता बंगाल की फेमस जो चीज़ें होती हैं वो सब कुछ मिलेंगी। कश्मीर के ड्राई फ्रूट हो गए, कश्मीर के शॉल्स हो गए और ये सारी चीज़ें मतलब यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। अदर अलग अलग स्टेट्स की ना एक ही जगह पे, तो बड़ा ही मतलब आपको मज़ा भी आएगा देखने के लिए भी और बहुत कुछ मिलेगा आपको यहाँ पर ख़रीदने के लिए भी। तो चलिए, और फूड कॉर्नर वगैरह भी लगे हुए हैं जहाँ पे आपको अलग अलग स्टेट्स का खाने को भी मिलेगा। तो चलिए इंट्रो को बहुत लंबा ना करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और बने रहिए वीडियो पे और देखते रहिए वीडियो में क्या कुछ खास है।
तो ये है टिकट काउंटर जहाँ पे आपको एंट्री लेनी होगी और ऊपर टाइमिंग वगैरह सब लिखा हुआ है। वैसे यहाँ का टाइमिंग सुबह morning ten A M to night में आठ बजे तक का रहने वाला है। और मैंने यहाँ पर दो टिकट ले ली हैं और फिफ्टी रुपीज़ पर हेड यहाँ पे चार्ज है टिकट का। तो चलिए अभी हम अंदर चलते हैं और देख लेते हैं क्या कुछ नज़ारे हैं इस ट्रेड फेयर के।
तो ये है twenty six edition Chandigarh fair 2023 और जो रहने वाला है थ्री टू सिक्स नवंबर तक। तो चलिए हम विज़िट कर चुके हैं और फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पर टिकट की जो है एंट्री टिकट है। तो चलिए अंदर जाके देख लेते हैं क्या है। और
तो हम अंदर आ चुके हैं और ऑब्वियसली दिवाली आने वाली है तो दिवाली से डेकोरेटिव आइटम्स तो यहाँ पे होना ही होना है, ये तो लाजमी सी बात है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे कश्मीर के स्पेशल शॉल, सूट और स्टॉल्स वगैरह मिलेंगे। आप कढ़ाई देखेंगे बहुत अच्छी, मतलब फैब्रिक क्वालिटी सब कुछ ए वन है। तो ये कश्मीर स्पेशल स्टॉल है यहाँ पर जो लगा हुआ है, कश्मीर से आए हैं ये। और इस तरीके के वॉर्म ये प्योर ऊन के अंदर स्टॉल्स वगैरह हैं। स्टार्टिंग रेंज अगर बात करती हूँ तो एट हंड्रेड से है।
कॉस्टली चीज़ें हैं बट क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी हैं। तो ये कश्मीर का स्पेशल स्टॉल है जो मैं आपको अभी दिखा रही हूँ, तो आप इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर शॉपिंग को। और अगर आप ऐसी चीज़ें पसंद करते हैं तो आपको यहाँ पर एक ही छत के नीचे अलग अलग जगह की चीज़ें सब मिल जाएंगी। उसके बाद जैसा कि अभी आगे सर्दी भी आने वाली है और सर्दियों में अगर आप वेलवेट पहनना पसंद करते हैं और वो भी इस तरीके का वर्क वाला हैवी वेलवेट हो तो वो भी यहाँ पे खूब देखने को मिलेगा। उसमें आपको रेडीमेड ड्रेसेस भी मिल जाएंगी बनी हुई भी, और अगर आप चाहते हो कि अनस्टिच आपको सूट वगैरह चाहिए तो उसका भी बहुत अच्छा फैब्रिक है। साथ ही साथ ये जो सूट मैं आपको दिखा रही हूँ ये सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व हंड्रेड की रेंज के सूट हैं, हैवी भी हैं, पार्टी वियर हैं, और गेंजा का कपड़ा इसमें और एक टिश्यू पेपर का जो कपड़ा काफ़ी अच्छा भी लगता है और काफ़ी कॉस्टली भी आता है, वो सब यहाँ पे वैरायटी आपको देखने को मिल जाएंगी। इस तरीके के पाकिस्तानी दुपट्टे वगैरह मिलेंगे आपको ट्वेल्व हंड्रेड की रेंज में। तो ये स्टॉल मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि सूट की रेंज वन थाउजेंड रुपीज़ और ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास थी, जो कि काफ़ी अच्छी थी। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ज्वेलरी मिल जाती है। ये गोल्ड प्लेटेड ज्वेलरी थी जो बोल रहे थे, पोल की ज्वेलरी जो होती है, काफ़ी ऑनलाइन वगैरह आप देखेंगे ना काफ़ी कॉस्टली आती है ये ज्वेलरी। तो ये भी मुझे पीस जो है ना काफ़ी अच्छे लगे, एक यूनिक सी आइटम है। और इनका ये दावा कर रहे थे कि ये लाइफ टाइम ख़राब नहीं होती है, एज ए गोल्ड मतलब आप इसको यूज़ कर सकते हो, कुछ ऐसे ही ये रहती है। बट कॉस्टिंग की अगर बात करती हूँ तो थर्टी फाइव हंड्रेड से स्टार्टिंग रेंज थी, जो काफ़ी अच्छी लग रही थी। और ये देखिए आप, एक ये भी इस तरीके का सेट था नग के साथ में, ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ऐसी ऐसी लेडीज़ के लिए यहाँ पे कलेक्शन आपको बहुत सारा देखने को मिलेगा ज्वेलरी का। क्वालिटी वाइज मैं बात कर रही हूँ, ऐसे मार्केट में बहुत सी चीज़ें हैं बट ये चीज़ें कहीं जहाँ की स्टेट की फेमस होती हैं वो यहाँ पर आई हुई हैं, जो कि हमें मार्केट में मोस्टली देखने को नहीं मिलती हैं। तो ये जो है कलकत्ता और बंगाल वगैरह से लोग आए हुए थे यहाँ पर इस तरीके की ज्वेलरी लेकर, कुछ साउथ की भी ज्वेलरी थी यहाँ पे। Then आप यहाँ पे इस तरीके के वेलवेट में कॉट सेट देख सकते हैं। ये इनकी रेंज यहाँ पे स्टार्ट हो रही थी थर्टी फाइव हंड्रेड से। बहुत ही सुपर फाइन क्वालिटी के कपड़े हैं बट हाँ कॉस्टली तो हैं ये, क्योंकि बहुत दूर दूर से लोग आए हैं स्टॉल लगाने और एक एग्जीबिशन टाइप आप समझ सकते हो इसको, एक मेला है मतलब। तो रेट वगैरह आप खुद देख सकते हो। ये जो स्वेटर वगैरह लगी हुई है ये फाइव हंड्रेड में ईच थी। यहाँ पे शॉल, स्वेटर और इस तरीके के मफलर, वॉर्म, ये सब आप कोई भी ले सकते हो सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में। चिकन की कढ़ाई में इस तरीके के अगर आप प्लाजो ड्रेस चाहते हो या वन पीस चाहते हो तो ये आपको मिल जाते हैं। क्वालिटी वाइज तो बहुत ही अच्छे हैं, क्वालिटी की कोई कमी नहीं है इन कपड़ों में।
ये ट्वेल्व हंड्रेड से स्टार्टिंग रेंज थी। विद प्लाजो भी आप ले सकते हो और विदाउट प्लाजो भी यहाँ पर ले सकते हो, तो ये भी अच्छे थे। उसके बाद मैं बात करती हूँ पंजाबी जुत्ती, तो यहाँ पे जुत्ती का तो बहुत ही मस्त वाला कलेक्शन था। वर्क वाली जुत्ती आप देख सकते हो, सिंपल प्लेन सभी तरीके की जुत्ती थी, बहुत ही सुंदर सुंदर, आप जैसे मैचिंग करके लेते हो या किसी भी तरीके से। और रेंज की मैं बात करती हूँ तो यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है नाइन फिफ्टी से, मतलब क्वालिटी के अकॉर्डिंग और इनके वर्क के अकॉर्डिंग पैसे हैं, आप समझ ही सकते हैं। तो ये नाइन फिफ्टी से जूती का काफ़ी बड़ा स्टॉल था और पूरे मेले में जूती का बहुत स्टॉल है। उसके बाद आपको यहाँ पर वुड के आप देख सकते हो इस तरीके के पोर्ट्स वगैरह मिल जाते हैं। ये जो स्टॉल है ना, इस पे सारी चीज़ें आपको वुड की मिलेंगी, बिल्कुल अच्छे से डेकोरेट की हुई है, आप देख सकते हो। वुड के अंदर ही हंड्रेड परसेंट वुड है ये, इसके अंदर ही इन्होंने पर्स वगैरह बना रखे हैं और इस पर्स की रेंज थी सिक्स हंड्रेड रुपीज़। जब मैंने इनसे पूछा तो क्वालिटी बहुत अच्छी थी और ये सारी चीज़ें हैंडमेड है, इसी वजह से मशीन का इनमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं है, तो ये थोड़ी सी कॉस्टली है because of हाथ की मेहनत है, तो आप समझ ही सकते हो कॉस्टिंग वैसे ही बढ़ जाती है, लेबर चार्ज तो लग ही जाता है। तो ये सब चीज़ें आपको मिल जाती है यहाँ पर और आप देख सकते हो।
और ये लगा हुआ है फूड कोर्ट, बहुत बड़ा बैक साइड में इसको लगाया गया है। यहाँ पे आप इंजॉय कर सकते हैं अलग अलग स्टेट की डिशेस को, जैसे साउथ हो गया, कश्मीर हो गया, राजस्थान हो गया, सब जगह की जो अपनी फेमस डिशेस होती हैं ना, वो सब यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। ये टाइम जो है ये आफ्टरनून का है। डेकोरेशन देखिए आप, बहुत ही सुंदर डेकोरेशन की गई है और नाइट के टाइम पे तो ये और भी बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है। अभी तो दोपहर का टाइम है, इस वजह से थोड़ा सा यहाँ पर रश भी नहीं है और धूप भी थोड़ी ज़्यादा है। उसके बाद आप आगे चलते हैं, क्योंकि यहाँ पे ना स्टॉल बहुत ज़्यादा है। डीपली से तो मैं आपको नहीं बता सकती हूँ, बहुत गहराई से तो डेकोरेशन भी बहुत सुंदर की हुई है, मतलब दिल खुश हो रहा है। ये देखिए, ये सारी चीज़ें हाथ से डेकोरेट की हुई हैं। तो अभी मैं स्टॉल के अंदर जाती हूँ और इस स्टॉल में आपको होम डेकोरेशन से रिलेटेड आइटम्स मिलेंगे जो काफ़ी यूनिक हैं। इससे पहले मैंने मार्केट में इनको उतना नहीं देखा था जो अभी मैंने यहाँ, ये तो राजस्थान का कुछ फेमस आइटम्स वगैरह हैं और इस तरीके के वॉल हैंगिंग हो गए, वॉल पे लगाने वाले इस तरीके के ये टी वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। और रेंज वगैरह इनकी टेन थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड इस तरीके से है, मतलब हर आइटम का अपना अपना अलग प्राइस है। तो ये देख सकते हैं आप, काफ़ी सुंदर से आइटम्स है। Then ये चीज़ मुझे नई लगी जो मैंने अब तक मार्केट में नहीं यहाँ पर देखी है। इनकी कॉस्टिंग काफ़ी ज़्यादा लगी, मतलब forty eight thousand fifty thousand के आसपास थी। और ये वुड है, वुड के ऊपर स्टोन वर्क किया हुआ है, उसकी सीनरी है। कहीं भी अपने घर को लगाने के लिए किसी भी कॉर्नर पे या कहीं भी आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हो। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे बेडशीट्स आ गई हैं, काफ़ी सारा हैंडलूम का आइटम भी यहाँ आया हुआ है। रेट वगैरह मैंने इतना नहीं पूछा क्योंकि काफ़ी वीडियो लंबी भी हो जाती है, प्लस यहाँ पे टाइम ही नहीं है क्योंकि सिर्फ तीन दिन का तो ये मेला लगा हुआ है और यहाँ पर काफ़ी लोगों का आना जाना लग गया है।
ये टिशू सिल्क में आप देख सकते हैं कुर्ती है, नाइन फिफ्टी की रेंज इन्होंने बताई थी, काफ़ी सारे कलर थे और मतलब अच्छी थी। तो इस तरीके की ये सिल्क की साड़ी आप देख सकते हैं और इसका इन्होंने चार्ज I think five thousand बताया था। तो ऐसी चीज़ें आपको आपको यहाँ पे यूनिक से मिलेंगी। तो बहुत से लोग होते हैं जो ऐसी चीज़ें लेना पसंद करते हैं, यूनिक लगती हैं उनको, और तो उनके लिए ये जो ट्रेड फेयर है घूमने के लिए काफ़ी अच्छा है। तो वो यहाँ पे सिर्फ घूम ही नहीं सकते हैं, बहुत अच्छी शॉपिंग भी कर सकते हैं। ऐसी सीनरी वगैरह थ्री डी आपको मिलेंगी जिसमें आपको ना, आप देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये चीज़ें बिल्कुल ओरिजिनल है। जैसे घोड़े की सीनरी देख के आपको लगेगा घोड़ा चल रहा है, इस तरीके का आपको फील आएगा। इस तरीके की सीनरी वगैरह यहाँ पे मिल जाएंगी आपको।
I know you're scared, you wanna hide away sometimes.
और उसके बाद लेडीज़ का तो जो collection मैं क्या ही बताऊँ आपको, jewellery से लेकर छोटे से लेके बड़ा कपड़ा लेडीज़ का इस मेले में ना बहुत ज़्यादा कलेक्शन आया हुआ है।
I know you heard from everyone telling you lies.
आप देख सकते हैं ये सारा लेडीज़ का ही है। उसके बाद आपको यहाँ पे ना अलग-अलग तरीके के डिफ्यूजर्स वगैरह मिल जाएंगे जो हम मोस्टली ऑनलाइन देखते हैं, बाज़ार में उतनी वैरायटी नहीं मिलती, कुछ एक वैरायटी मिलती है, बट यहाँ पे आपको काफ़ी सारी वैरायटी देखने को मिलेगी। और इनकी कॉस्ट में टू हंड्रेड से स्टार्टिंग थी। ये जो स्टील वाला था ये थ्री हंड्रेड का था और इन्होंने यहाँ पर डेमो भी दिया हुआ है इसमें कपूर वगैरह रख के। तो ये डिफ्यूजर्स हो गए। और उसके बाद में यहाँ पे काफ़ी सारे जेल वगैरह भी आए हुए थे अलग-अलग तरीके के। तो जो लोग ऐसी चीज़ें लेना पसंद करती है, फ्रेगरेंस वाले जेल हैं जो आप लेके और थोड़ा सा इसमें डिफ्यूज़र में डाल के और रख सकते हो अपने घर के लिए। तो ये चीज़ें भी काफ़ी अच्छी लगी, रेट भी ठीक ही है। Then आप इस तरीके के ड्रेस आप देखिए, इसमें वर्क कितना प्यारा है, बहुत अच्छा ये लेडीज़ का ड्रेस था जो काफ़ी सुंदर लग रहा था और कपड़ा वगैरह भी बहुत ही ज़्यादा मतलब हैवी ड्रेस था ये। और रेंज इसकी थी सेवन थाउजेंड, सेवन थाउजेंड की रेंज में ये सारे सारे जितने भी आप देख रहे हो ना अलग-अलग कलर में, ये सारे लेडीज़ के ड्रेस थे। सभी साइज़ सभी कलर अवेलेबल थे। और ये देख सकते हैं आप यहाँ पे लेडीज़ शॉपिंग कर रहे थे। तो मिनिमम रेंज यहाँ पे स्टार्ट हो रही थी थ्री थाउजेंड से और ये जो मैंने पहले दिखाई ये सेवन थाउजेंड के थे। उसके बाद आपको इस तरीके के होम डेकोर के ये पीतल की आइटम्स थी जिसमें आपको सभी तरीके के डेकोरेटिव आइटम भी मिल जाएंगे, लाइट्स वगैरह भी मिलेंगी। ये देखिए आप, ये मैं लाइट वाले कॉर्नर पे आ गई हूँ। ये कैंडल वाला स्टैंड है जो कि बहुत प्यारा लग रहा था पीतल का। और, और ये फिर एक और सूटों का स्टॉल था, पंजाबी सूट थे यहाँ पर बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में, कहीं पर बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी थे बट कहीं पर बहुत रीज़नेबल प्राइस भी है। तो ये देख सकते हैं इस तरीके का कुछ व्यू है और काफ़ी भीड़ है यहाँ पर क्योंकि ये दो तीन दिन के लिए ही रहने वाला है। उसके बाद फिर लेडीज़ का आइटम आगे देखिए, क्लेचर इतना प्यारा लग रहा था ना बोल शेप में, देखने के पहले दूर से देख के मुझे लगा पता नहीं क्या है, फिर देखा मैंने नहीं ये तो क्लेचर ही है। तो इस तरीके के लेडीज़ के ना बहुत ज़्यादा स्टॉल है इस फेयर में और बहुत ही यूनिक सी वैरायटी है। देखिए बॉलीवुड सूट फ्रॉम मुंबई आ गया।
ये कोई भी सूट आप यहाँ पे ले सकते हो ओनली फॉर वन थाउज़ेंड में। तो ये वाला मुझे बहुत ही प्यारा लगा, ये भी स्टॉल आप देखिए एक से बढ़कर एक सूट है हैवी, और सभी के साथ में आपको दुपट्टे भी मिलेंगे। कोई भी सूट आप ले सकते हो वन थाउजेंड ओनली। तो वन थाउजेंड की रेंज में ना बहुत अच्छे सूट हैं ये, आप ये शॉपिंग कर सकते हो, बहुत अच्छे लग रहे थे मुझे ये। तो और रेट भी देख सकते हो कितना मतलब रीज़नेबल है, साथ में आप कलर देख सकते हो, कपड़ा देख सकते हो इनका, तो काफ़ी अच्छा है ये। तो इस स्टॉल पे अगर आप विजिट करते हो तो ज़रूर जाना और एक अच्छी सी शॉपिंग भी कर ही लेना, क्योंकि वन थाउजेंड की रेंज में इतने हैवी सूट हैं। तो आज के टाइम में इतने महंगाई में मतलब मुझे तो ये ओके लगा, मुझे तो लगा कि हाँ बिल्कुल ठीक है। देखिए आप लिखा हुआ है ट्रिपल नाइन में। उसके बाद यहाँ पर आपको ना जूट की चीज़ें अगर आप लेना पसंद करते हो, यूज़ करना पसंद करते हो, तो जूट की बहुत सी चीज़ें हैं। कारपेट हो गए, और कोस्टर्स हो गए, प्लांटर्स हो गए, मैट हो गए और बड़े मैट हो गए, वो सारे चीज़ें ना आपको पफीज़ हो गए, वो जूट में मिल जाएंगे यहाँ पे। स्टार्टिंग रेंज इनकी फिफ्टी रुपीज़ से थी। और ये इस तरीके के जो राउंड मैट हो गए डाइनिंग टेबल वगैरह के लिए, ये हंड्रेड रुपीज़ पर पीस था। और ये जो सिटिंग की जो पफीज़ हैं ये फिफ्टीन हंड्रेड का पेयर था, जो कि आप अगर जूट की ऐसी चीज़ें लेना पसंद करते हो तो आप यहाँ से ले सकते हो। ये लोग आ रखे थे पानीपत से, ये पूरा स्टॉल जो है ये पानीपत का था और वहाँ से इन लोगों ने इस सामान को यहाँ पर इस एग्जीबिशन मतलब इस फेयर में जो इस मेले में यहाँ पर लगाया हुआ था। ये यहाँ पर जो है ना पूरा पेयर था सिक्स का, जो कि यहाँ पे ये टू फिफ्टी रुपीज़ में दे रहे थे। तो ये आप देखेंगे आगे ये हाथ से बनाई हुई सीनरियाँ हैं, हैंडमेड है, पूरा टोटली वर्क किया हुआ है इन पे धागे का, कितनी ओरिजिनल लग रही है और बहुत ही सुंदर। ये देख सकते हैं आप, पूरा एक एक चीज़ ना बारीकी से आपको दिखाई दे रही होगी, ये पूरा हैंडमेड है। और प्राइस रेंज तो मैंने आपको बता दिया, यहाँ पर मतलब काफ़ी इंडिया के पूरे कोने कोने से लोग आए हुए जिन्होंने स्टोर लगा रखे हैं। तो आप इस फेयर में आइए, इंजॉय कीजिए, शॉपिंग कीजिए और बहुत सी यूनिक सी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, काफ़ी डेकोरेटिव आइटम्स मिल जाएंगे, इस तरीके के भी मिल जाएंगे। ये फाइव हंड्रेड का था और मतलब बहुत सी चीज़ें हैं जो मैं आपको अंदर से नहीं दिखा पाई, पूरा कश्मीर के भी ड्राई फ्रूट वगैरह ये सब चीज़ें मतलब यहाँ पे आई हुई हैं। तो आप वहाँ पर एक बार ज़रूर से इस फेयर में विज़िट कर सकते हो। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और तीन से छः नवंबर तक ये फेयर रहने वाला है। मैं उम्मीद उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। तो चलिए मैं मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए okay, bye bye, take care.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you, you got me. You.